हाइ फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत हैं मेरे चैनल स्मार्ट किचन हिंदी में तो आज मैं बनाने जा रहे हूं हेल्दी ब्रिकफास्ट की रेसिपी सुजी का उत्तपम तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंट सूजी का उत्तपम बनाने के लिए हमने एक बाउल लिया है और एक कप बारिक सूजी लिया है और आधा कप हमने दही लिया है थोड़े से हमने कड़ी पत्ता को कट करके लिया है और थोड़े सी अध्रक हमने बारिक कट करके लिया है टेस्ट के अकुडिंग हमन से मिक्स कर लेना है serving मिट्षिक कर लिया है अब आदे घंटे के लिए ढग कर रख देंगे बेटर हमारा रेस्ट पे हें तब तक हम नारिल की चतनी बढ आ तो यहां पर हमने एक मिक्सी जार लिया है और एक कटोरी हमने फ्रेश नारेल लिया है नारेल को हमने छोटे तुकडों में कट कर लिया है नारेल को हमने एट कर दिया है चार हमने हरीमेश लिया है हरीमेश को एट कर देंगे थोड़ी से हमने अध्रक लिया है अध्रक को हमने छोटे तुकडों में कट कर लिया है जोटी कटोरी हमने भुनी हुई चना दाल ली है चना दाल को एट कर देंगे और थोड़ा सा हमने जीरा लिया है जीरा को एट कर देंगे टेश्ट के उकडिंग नमक लिया है नमक को एट कर देंगे और थोड़ा सा हमने पानी लिया है पानी को भी हम एट कर देंगे अब हमें मिक्सी में ग्राइड कर लेना है तो हमें थोड़ा दरदरा सा ग्राइड कर लेना है बारिक ग्राइड नहीं करना है तो यहां पे हमने ग्राइड कर लिया है अब हम चटनी के उपर तड़का लगा दोड़े से हमें सर सो लिए है दोंने ईसुकी हुई ही लाल मिर्च ली है और थोड़े से कड़ी पत्ता लिये है तो अब अच्छी से मिक्स कर लेना है और छचटनी के उपर तड़ कर दाल देना है और अच्छी से मिक्स कर небольш तो यहां पर हमारी नारेल की चटनी बनके तयार हो गई है और फ्रेंड से नारेल की चटनी बहुती ज्यादा टेस्टी बनके तयार होती है अब हम उत्तपंप का बैटर देख लेंगे तो यहां पर आदा घंटा हो गया है बैटर को तीन हमने बारिक कट की हुई हरिमेज ली ह हार इमिर्ज को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंट्स हमें बैटर को ज्यादा पतला भी नहीं करना है और ज्यादा गाड़ा भी नहीं रखना है तो बैटर की कंसिस्टंसी यहां पर फर्फेक्ट है उत्तपम में एड करने के लिए हमने थोड़ी से सब्जिया लिए है एक हमने सिम्ला मिर्च लिए है एक हमने टमाटर लिया है और एक हमने प्याज लिया है और एक गाजर लिया है सबी सब्जियों को हमने बारी कट कर लिया है यहां पर हमने तवा को गरम करने के लिए रख दिया है तवा यहां पर गरम हो गया है अब हम तवे को थोड़ा सा से ग्रीस कर लेंगे अब हमें एक चमज बैटर डालेंगे और हमें बैटर को ज्यादा फैलाना नहीं है फ्रेंट्स थोड़ा सामें उत्तपम को मोटा ही रखना है और हमने कट की हुई सब्चिया डाल देंगे तो पहले हम सिम्ला मेर्च को डाल देंगे अब हम टमाटर को पक्ति नहीं है तो हमने पैज को भी डाल दिया है थोड़ा सामने हरा दन्या लिया है गाजर को भी हमने एट कर दिया है अब हमें चमज से थोड़ा सा फ्रेस कर लेना है और थोड़ा सामने सब्जियों के उपर नमक लिया है नमक को अमने एट कर दिया है तब हमके उपर हम तो प्लेट कर भी दो से तीन मिनिट के लिए अच्छे से शेक लेना है तो फ्रेंट उत्तपम हमारा अच्छे से पग गया है अब हम निकाल लेंगे और दूसरी बैज हम बना लेंगे एक चमज भरा बैटर डाल देंगे तो बैटर को हमें थोड़ा सा फैलाना है ज्यादा हमे इसने अजगर देंगे और हम सिम्ला मिर्च को डाल देंगे और ठोडे से मन्नी टमाटर ले एह है ऐसे मिनगाजियों को हम अच्छे से प्रेस कर लेना है और थोड़ा से नमक डाल देंगे सब्स्मजी यां पर teakक governo सब्स्टियान यहां पर प्रिकर नहीं लगे इसलिए हम थोड़ा से इस पर नमक डाल देंगे फ्रेंट्स आप चाहे तो इस पर चाट मसाला भी आइट कर सकते हो तो फ्रेंट्स हमारा दूसरा उप्तपम बनके तयार हो गया है और देखें एकदम अच्छे से पग गया है तो फ्रेंट्स एक खाने में बहुती ज्यादा टेस्टी हो और बेल आइकन को प्रेस तरना ना भूलें